Bahujan Samaj party में ब्राह्मण चेहरा माने जाने वाले वरिष्ठ नेता और राज्य के पूर्व ऊर्जा मंत्री Ramveer Upadhyay ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। इसे यूपी चुनाव से पहले बीएसपी के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। हालाँकि उपाध्याय 2019 से ही पार्टी से निलंबित चल रहे थे, वहीं चर्चा है कि वह बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। Ramveer Upadhyay पाँच बार विधायक रहे हैं और पिछली बीएसपी सरकार में वह ऊर्जा एवं परिवहन मंत्री रह चुके हैं। हालाँकि उपाध्याय का परिवार पहले ही बीजेपी का दामन थाम चुका है और कहा जा रहा है कि वह भी जल्द ही बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। उपाध्याय पश्चिम उत्तर प्रदेश के ब्राह्मण नेता माने जाते हैं और अलीगढ़ और हाथरस के जिलों में उनका खासा प्रभाव है। Ramveer Upadhyay का बीएसपी से जाना बहुजन समाज पार्टी के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि किसी दौर में उपाध्याय बीएसपी चीफ मायावती के बिल्कुल करीबी माने जाते थे। वह सादाबाद से विधायक भी रहे हैं और वर्तमान में पार्टी के विधायक थे। हालाँकि उनकी पत्नी सीमा उपाध्याय बीजेपी की जिला पंचायत अध्यक्ष हैं। उपाध्याय परिवार की अलीगढ़ और उसके आसपास के जिलों में मजबूत पकड़ मानी जाती है। वहीं पार्टी विरोधी गतिविधियों के कारण पार्टी अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी ने उन्हें निलंबित कर दिया था। माना जा रहा है कि वह भी बीजेपी में शामिल हो सकते हैं और Ramveer Upadhyay उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा के संपर्क में हैं। पिछले दिनों ही राज्य के डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने उनसे मुलाकात की थी और उनकी तारीफ भी की थी। वहीं उनके छोटे भाई मुकुल उपाध्याय बीजेपी में हैं, जबकि उनकी पत्नी सीमा उपाध्याय भी बीजेपी की मदद से जिला पंचायत अध्यक्ष बनी है। असल में लोकसभा चुनाव के बाद से ही Ramveer Upadhyay की पार्टी के साथ दूरियाँ बढ़नी शुरू हो गई थी और उसके बाद बीएसपी चीफ ने उन्हें पार्टी विरोधी गतिविधियों के कारण बाहर कर दिया था। आज उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है।
बीएसपी चीफ मायावती को लिखे इस्तीफा पत्र में उपाध्याय ने कहा है, सत्ता में रहने के बावजूद भी 2009 के लोकसभा चुनाव, 2012 के विधानसभा चुनाव, 2014 के लोकसभा चुनाव और 2017 के विधानसभा चुनाव में उम्मीद के अनुसार सीट न जीतने पर भी पार्टी द्वारा कोई समीक्षा नहीं की गई, जिसके मेरे द्वारा समय समय पर मांग भी की गई थी। इसके आगे उन्होंने कहा है, मैंने आपको 2019 के लोकसभा चुनाव में भी अवगत कराया था कि हम इस चुनाव में भी उम्मीद के अनुसार सीट हासिल नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास से कैडर वोट खिसक रहा है, किंतु आपने मेरे द्वारा बताई गई सच्चाई को नकारते हुए मुझे पार्टी से निलंबित कर दिया, जिससे मेरी और मेरे समर्थकों की भावनाएँ आहत हुई। आज बहुजन समाज पार्टी मान्यवर कांशीराम साहब द्वारा बनाए हुए सिद्धांतों एवं आदर्शों से भटक चुकी है। इस कारण मैं बसपा से त्याग पत्र दे रहा हूँ।